हाँ नमस्कार स्टूडेंट्स, और मैं हूं आप सभी के सामने DK CHAUDHARY। और आप में से काफ़ी बच्चे कह रहे थे कि सर जो UPPCS 2023 का जो पेपर हुआ है तो उसमें आप पॉलिटी के क्वेश्चन करवा दीजिए। तो मैंने आपके बैच में पॉलिटी के क्वेश्चन नहीं करवाए थे, जो अभी हाल में ही UPPCS का जो है संडे को एग्ज़ाम हुआ है। तो टोटल जो है 22 क्वेश्चन UPPCS में आए हैं पॉलिटी के। और इस बार UPPCS ने थोड़ा सा ट्रेंड भी चेंज किया है। क्वेश्चन बहुत यानी कि बहुत आसान भी नहीं है तो बहुत हार्ड भी नहीं है। और क्वेश्चनों को मोस्टली जो 10-12 क्वेश्चन है वो सीधे-सीधे हमारे संविधान से क्वेश्चन उठाए हैं। तो आज की क्लास में हम डिस्कशन करेंगे कि किस टाइप का क्वेश्चन आया है और किस तरीके से आपको क्वेश्चनों को, पॉलिटी के क्वेश्चनों को सॉल्व करना चाहिए। मैं आपको ये भी बता दूं कि जितना भी मैंने अपनी क्लास में करवाया है, कोई भी एक क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो मेरी क्लास के नोट से ना आया हो। तो इसका तो प्रूफ आप ऑलरेडी जो है देख भी चुके हैं और आपने जो है अपने नोट से उसको मैच भी कर लिया होगा। तो ये है कि अगर आप किसी भी स्टेट पे, स्टेट पीसीएस का पेपर देते हो या आईएएस का देते हो तो सारे के सारे क्वेश्चन आपको इजीली नोट से मिल जाएंगे, बस बशर्ते कि आपने नोट्स अच्छे तरीके से पढ़े हैं। खैर हम क्वेश्चन को सॉल्व करवाते हैं। अब जैसे यहाँ पर आप देखिए, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग आप सभी को। यहाँ पर देखें, जैसे ये UPPCS 2023 का जो पेपर है, अगर हम देखें यहाँ पर, तो जैसे आपने देखा होगा, वन मिनट बेटा, वन मिनट। जैसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए था, इन्हें सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, सबसे पहले से लेकर आखिरी गतिविधि तक। जैसे प्रारूप समिति की नियुक्ति है या भारतीय संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित किया गया, तो जैसे हम डेट लिखते जाएंगे, ठीक है, तो अंगीकृत और अधिनियमित कब किया गया, ये तो 26 नवंबर 1949 को किया गया। भारतीय संविधान के प्रवृत्त होने की तिथि क्या है, ये 1950 है, 26 जनवरी। और यहाँ संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई वो आपकी 9 दिसंबर 1946 को हुई। और प्रारूप समिति आपने देखा कि 1948 में बनी। तो कुल मिलाकर मैचिंग अगर हम देखें तो सही क्रम क्या बनने वाला है, पहले तो यानी कि फोर्थ बन गया ये, फिर उसके बाद क्या बनेगा, फिर ये आपका जो है 1946, फिर उसके बाद प्रारूप समिति यानी कि फर्स्ट बनेगा, फर्स्ट के बाद क्या बनेगा आपका सेकंड बनेगा, और सेकंड के बाद क्या बनेगा आपका थर्ड बन जाएगा। तो कुल मिलाकर क्रम आपका ये होगा, फोर्थ, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो हम देख लेते हैं तो इसका आंसर क्या बनेगा? फोर्थ, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो इसका मतलब इसका बी आंसर हो गया। आप नोट्स को उठा के देखिए, जब मैंने संविधान सभा की जो क्लास ली है तो उसमें जो है सब कुछ आपको मिल जाएगा। ठीक है, बड़े आराम से आप क्वेश्चनों को कर सकते हो। मेरी आवाज़ आप सभी को आ रही है? मेरी आवाज़ क्लियर है? एक बार अगर आवाज़ क्लियर है तो मुझे एक बार बोल दीजिए कि सर ऑडियो वीडियो आपकी क्लियर है। ओके, अब देखिए मैं आपको यहाँ पर भी बता दूं, देखिए कंसेप्ट को क्लियर करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन आपके कंसेप्ट क्लियर होने से ही हो जाते हैं। ठीक है, क्योंकि अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तो then concept के अंदर जो फैक्ट होते हैं वो भी अपने आप क्लियर हो जाते हैं। ओके, इसके बाद अगर हम देखें तो जैसे पंचायतों के समस्त चुनावों का संचालन करता है, आपने देखा होगा कि पंचायतों के समस्त संचालन यानी कि समस्त चुनावों का संचालन, आप अच्छी तरह जानती हो कि एक तो होता है राज्य निर्वाचन आयोग। जैसे अगर हम देखें तो राज्य निर्वाचन आयोग किसका चुनाव कराता है? आपने देखा होगा कि लोकल गवर्नमेंट का कराता है, यानी कि स्थानीय सरकार का। अब लोकल गवर्नमेंट में क्या आता है? लोकल गवर्नमेंट में पंचायतें भी आती हैं, और पंचायतों का मतलब क्या होता है? जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, ग्राम पंचायत, और फिर इसमें जो है आपका नगर पालिकाएं भी आ जाती हैं। नगर पालिकाएं, और नगर पालिकाओं का मतलब क्या है यहाँ पर? नगर पालिकाओं का मतलब होता है जैसे म्युनिसिपलिटीज मतलब नगर निगम, म्युनिसिपल यानी कि नगर निगम, नगर परिषद और नगर पंचायत। तो आंसर तो इसका बिल्कुल ठीक है कि भाई ये जो है इसका आंसर तो राज्य निर्वाचन आयोग होगा। लेकिन जो हमारा निर्वाचन आयोग है, ये जो निर्वाचन आयोग है जो कि इलेक्शन कमीशन है, जो कि आर्टिकल 300 जो है 24 में है, ये किसका इलेक्शन कराता है? ये आपका प्रेसिडेंट का इलेक्शन कराएगा, ये वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन कराता है। और वाइस प्रेसिडेंट के अलावा अगर हम देखें तो ये एमपी ऑफ लोकसभा और एमपी ऑफ राज्यसभा और इसके अलावा एमएलए और एमएलसी का चुनाव कराता है, एमएलए और एमएलसी का। हालांकि आसान क्वेश्चन है, ये भी संस्था अपने आप में क्या है, संवैधानिक संस्था है, 243 के में है। हालांकि दोनों ही संस्थाएं जो है निर्वाचन आयोग और राज्य निर्वाचन आयोग जो है वो दोनों ही संस्थाएं संवैधानिक हैं, दोनों ही संस्थाएं स्वतंत्र हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव आयोग के अधीन काम करता है, क्योंकि दोनों ही इंडिपेंडेंट हैं और दोनों ही संवैधानिक संस्थाएं हैं। निर्वाचन आयोग तो हमारे संविधान के अनुसार ही बना है, यानी कि जब संविधान बना तो मूल संविधान में था, जबकि राज्य निर्वाचन आयोग हमने 73 संविधान संशोधन किया था उन्नीस सौ बानवे में, तब इसको हमारे संविधान में जोड़ दिया गया। ओके, तो आसान क्वेश्चन था हालांकि ये। इसके अलावा देखें तो जैसे ये क्वेश्चन है पंचायती राज पर अशोक मेहता कमेटी।
जो प्रतिवेदन है 1977 की प्रमुख सिफारिशों के संदर्भ में निम्न कथनों पर कौन सा सही है? अच्छा क्वेश्चन है, कंसेप्ट का क्वेश्चन है। देखिए, आप ये तो जानते हो कि बलवंत राय मेहता कमेटी ने त्रिस्तरीय व्यवस्था की बात की थी, जबकि अशोक मेहता कमेटी ने द्विस्तरीय व्यवस्था की बात की। इसने कहा कि भाई ग्राम पंचायत और ब्लॉक पंचायत को आपस में मर्ज करके मंडल पंचायत बता, बना देना चाहिए और मंडल पंचायत विकेंद्रीकरण का, यानी कि कहने का मतलब है विकेंद्रीकरण वहीं से स्टार्ट होना चाहिए। ठीक है, विकेंद्रीकरण वहीं से स्टार्ट होना चाहिए। तो आप मुझे ये बताइए कि जैसे हमने कहा कि पंचायती राज के तीन स्तरीय व्यवस्था के स्थान पर द्विस्तरीय व्यवस्था होनी चाहिए, तो ये तो मैंने बताया है कि द्विस्तरीय व्यवस्था की बात तो इसने की है। फिर राज्य स्तर के नीचे पर्यवेक्षण हेतु खंड को विकेंद्रीकरण का प्रथम बिंदु माना जाना चाहिए। तो राज्य स्तर के नीचे पर्यवेक्षण हेतु खंड को, क्योंकि मंडल पंचायत तो वही होगा, विकेंद्रीकरण का प्रथम बिंदु माना जाना चाहिए, तो इसका मतलब ये भी सही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, दोनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि इसने कहा था कि ग्राम पंचायत और ब्लॉक पंचायत को मर्ज करके वहां मंडल पंचायत बनाया जाना चाहिए, फिर उसके ऊपर जिला पंचायत होनी चाहिए। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट आपने देखे तो ये बहुत, यानी कि दोनों स्टेटमेंट सही हैं, बोथ वन एंड टू। ठीक है, तो आंसर ये बन गया। तो हालांकि इस क्वेश्चन को हर बच्चा सही नहीं करके आया होगा, लेकिन आपने अगर मेरी क्लास की है तो ऑब्वियस सी बात है ये क्लास में से सीधा सीधा क्वेश्चन आया है। ओके, समझे? अब सौरभ कह रहे हैं कि सर 243 के एंड 243 आई, तो देखो 243 के में तो राज्य निर्वाचन आयोग है और 243 आई में जो है राज्य वित्त आयोग है। अब जैसे सेंटर का वित्त आयोग आर्टिकल 280 में है और राज्य का वित्त आयोग आर्टिकल 243 आई में है। ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब यह है कि बिल्कुल भी आपको इधर से उधर जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, आप बिल्कुल सही डायरेक्शन में आप पढ़ रहे हो और जो भी बच्चे मेरे इस बैच में पढ़ रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपका कोई भी क्वेश्चन इधर से उधर नहीं जाएगा। ठीक है, बशर्ते कि आपके अंदर मेहनत करने का जज्बा होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि आप लोग बेटा मेहनत नहीं करोगे तो हम आप लोगों का सिलेक्शन नहीं करा सकते। ठीक है, ये बात अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि सिलेक्शन आप लोग ही लेते हो। हम कितना भी अच्छा पढ़ाएं, आप मेहनत ना करो तो भाई सिलेक्शन कैसे हो जाएगा। इस बात की मैं गारंटी आपको अपने बैच में दे सकता हूं कि आपका कंटेंट इधर से उधर नहीं होगा। जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठोगे तो then आप खुश हो जाओगे कि डी के सर के नोट से सारे के सारे क्वेश्चन आए हैं। ठीक है, और जितने भी स्टेट पीसीएस के पेपर होते हैं उनमें सबसे हार्ड UPPCS का पेपर ही माना जाता है। आप लोगों को ये क्वेश्चन थोड़े आसान लग सकते हैं क्योंकि आप लोगों ने किए हैं, आपने पढ़ा है, लेकिन बहुत से बच्चों के लिए इनमें से बहुत से क्वेश्चन नहीं हो पाए होंगे, समझे, या फिर वो गलत करके आए होंगे।
राइट। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो चलो आप ही बताइए, बड़े आराम से आप बता सकते हो। जैसे कूट का क्वेश्चन है ये। अब इसमें क्या हुआ है कि इसने आर्टिकल्स को लगाने के लिए पूछा है कि सर इनको आर्टिकल्स को लगाइए। जैसे दिया है अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 315, फिर आपका अनुच्छेद 280, अनुच्छेद 338। तो इसको तो मैंने अभी हाल में ही बता दिया, बहुत आसान क्वेश्चन है भाई। मोस्टली जब आप इंपोर्टेंट आर्टिकल्स को याद करते हो तो ये तो इंपोर्टेंट आर्टिकल्स हैं, ये तो याद आपको होने चाहिए, ठीक है, राइट। तो आप खुद देखो, देखो बड़े आराम से क्वेश्चन कर सकते हो। आप ये बताओ कि मैंने अभी आपको क्या बताया था, अनुच्छेद 280 में क्या बताया था, वित्त आयोग बताया था। तो वित्त आयोग कहाँ पर है? वित्त आयोग ये रहा, यानी कि इसका आंसर हम क्या लगाएंगे, 2 लगाएंगे, राइट। अभी हमने बताया कि जैसे भाई निर्वाचन आयोग 324 में है, तो निर्वाचन आयोग 324 में, तो यहाँ निर्वाचन आयोग दिया है, यानी कि इसके सामने 4 लगा देंगे। और ये जो अनुच्छेद 315 है ये किसके लिए है, ये आपका जो है लोक सेवा आयोग के लिए, यानी कि इसका मतलब हमने यहाँ 3 लगा दिया, 3 लगा दिया। फिर उसके बाद अगर हम देखें तो इसका मतलब ये 1 होगा, ये क्या होगा, ये 1 हो जाएगा। तो फिर आंसर क्या आना चाहिए, 4 3 यानी कि 2 1। तो अब देखते हैं कि 4 3 2 1 ये आ रहा है, तो इसका मतलब आंसर क्या हो गया, ये हो गया। आंसर क्या हो गया, डी इसका आंसर हो गया। कितना आसान क्वेश्चन है, ठीक है। और ये इस टाइप के आर्टिकल तो आपको याद होने ही चाहिए, ओके। अब देखो यहां पर अगर हम देखें, अब जैसे लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर इनमें से कौन थी, बहुत आसान क्वेश्चन है और मुझे लगता है सभी बच्चे कर सकते हैं। तो इसका आंसर बताइए कि मीरा कुमार थी, उर्मिला सिंह थी, सुषमा स्वराज थी या प्रतिभा पाटिल थी। तो लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी, तो आपको आंसर बताना है, प्रथम महिला स्पीकर लोकसभा की कौन थी, ठीक है। ये काफी सज्जन महिला थी और इनकी लोकसभा अध्यक्ष जब ये बनी तो इनकी काफी अच्छी तारीफ भी हुई, और जब कांग्रेस की सरकार थी उस टाइम में, ठीक है। अब देखो सौरभ ने सही आंसर दिया, सौरभ ने कहा कि सर मीरा कुमार, और आप ये भी जानते हो कि आंसर मीरा कुमार बनेगा। और प्रथम महिला राष्ट्रपति हमारे देश की कौन थी, वो प्रतिभा पाटिल है, वो आप अच्छी तरह जानते हो, ठीक है। तो बहुत आसान क्वेश्चन। अब देखो ये थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन है, सीधा हमारे संविधान से उठाया, संविधान में डिक्टो लाइन टू लाइन उठाया। संसद के सचिवालय के पदों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। अब संसद का जो सचिवालय दिया है वो आप जानते हो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 98 में दिया है, जब आप 98 को पढ़ोगे।
अब क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हो कि संसद के सचिवालय का मतलब यहाँ पर यह है कि लोकसभा का सचिवालय अलग है और राज्यसभा का सचिवालय अलग है। अब देखो इसको ध्यान से पढ़ना, हर बच्चा इसको नहीं करके आ सकता। और ये सीधा संविधान से उठाया, हमारा जो बेयर एक्ट है संविधान वहां से लिया है। संसद के प्रत्येक सदन के सचिवालय के लिए सम्मिलित पदों को सृजित किया जा सकता है, पहला स्टेटमेंट तो ये कह रहा है। और फिर संसद को अपने किसी भी सदन के सचिवालय स्टाफ की सेवा शर्तों को विनियमित करने का अधिकार होता है। तो यहां पर अगर हम देखें तो आप ही बताओ क्या आंसर बनेगा। तो इसका आंसर क्या है, neither one and not two है, टू ओनली है, वन ओनली है, बोथ वन एंड टू है। तो आप बताओ, मैं सभी बच्चों से पूछना चाह रहा हूं कि इसका आंसर क्या बनेगा। ठीक है, हालांकि थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन है, लेकिन आप बताइए इसका आंसर क्या बनेगा। तो इसका आंसर क्या बनाओगे आप, जल्दी से बताओ। वैसे तो इसका आंसर मैं आपको बताऊं कि संसद के प्रत्येक सदन के सचिवालय के लिए सम्मिलित पदों को सृजित किया जा सकता है, ये बात बिल्कुल सही है, बहुत राइट है। यानी कि ये स्टेटमेंट भी सही है और ये स्टेटमेंट भी सही है। और संसद को अपने किसी भी सदन के सचिवालय स्टाफ की सेवा शर्तों को विनियमित करने का अधिकार होता है। अब देखो, मैं आप लोगों से क्यों कहता हूं कि आपको संविधान पढ़ने की क्यों आवश्यकता है। अब हालांकि मेरे पास ये बहुत पुरानी बुक है संविधान की, आप मार्केट से लेना चाहो तो भारत के संविधान की बुकलेट बेयर एक्ट ले सकते हो। ये मेरे पास जो बुकलेट है बाइलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखी है, दो सौ ढाई सौ रुपये की आ जाती है। अब जैसे 98 को मैं खोल के देखता हूँ कि भाई हमारे संविधान के 98 में क्या लिखा है, आप ध्यान से देखना, क्योंकि संविधान को पढ़ना बेटा जरूरी। और इस बार तो मैंने पहली बार देखा कि UPPCS में संविधान से डिक्टो क्वेश्चन उठाए, यानी कि 10 से 12 क्वेश्चन। इसका मतलब हम बिल्कुल सही डायरेक्शन में चल रहे हैं। जो टीचर ये कहते हैं ना संविधान को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ये आज का जो UPPCS का पेपर है वो बिल्कुल स्पष्ट कह रहा है संविधान नहीं पढ़ोगे तो भैया क्वेश्चन नहीं निकलेंगे। ठीक है, अब जैसे मैं पढ़ के बता देता हूँ, ये 98 आर्टिकल आप खोल सकते हो, तो इसमें लिखा संसद का सचिवालय, सेक्रेटरीट ऑफ पार्लियामेंट, संसद के प्रत्येक सदन का पृथक सचिव, सचिवीय कर्मचारी वृंद होगा। यानी कि परंतु इस खंड की किसी बात का यह अर्थ नहीं लगाया जाएगा कि वह संसद के दोनों सदनों के लिए सम्मिलित पदों के सृजन को निवारित करती है। यानी कि कहने का मतलब है कि each house of parliament shall have a separate secretariat staff provided that nothing in this clause shall be construed as preventing the creation of post common to both houses of parliament. यानी कि इसका मतलब सम्मिलित पदों का वो सृजन कर सकती है। इसका मतलब पहला स्टेटमेंट तो सही हो गया।
अब ये कह रहा है कि संसद विधि द्वारा संसद के प्रत्येक सदन के सचिवीय कर्मचारी वृंद में भर्ती का और नियुक्त व्यक्तियों की सेवा शर्तों का विनियमन, यानी कि संसद इसके लिए कानून बना सकती है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। तो बिल्कुल डिक्टो उठाया कि नहीं उठाया? तो पहला क्लॉज क्या कह रहा है और सेकंड क्लॉज क्या कह रहा है? तो कहने का या बताने का मतलब मेरा बेटा ये हुआ कि ये भी बात सही है और ये भी सही है, और सीधा डिक्टो 98 आर्टिकल से उठा दिया है, ठीक है, राइट। तो इसका मतलब आंसर क्या बना इसका, बोथ वन एंड टू इसका आंसर बन जाएगा। ओके, अब यहां पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का हिस्सा नहीं है। अब जब मैंने आर्टिकल 20, जैसे बहुत से बच्चे मेरे से पढ़ चुके हैं, तो आर्टिकल 20 में मैं तीन क्लॉज बताता हूं, 20 का वन क्लॉज, 20 का सेकंड क्लॉज और 20 का थर्ड क्लॉज। और क्योंकि मैं आपको जो है न्यायिक निर्णय भी समझाता हूं, मैं आपको संविधान भी बताता हूं, मैं कानून भी आपको पढ़ाता हूं। तो जैसे ये क्वेश्चन है, आप इसको देखो, ये जो बुक है ना वो आप सब ले सकते हो। मैं तो हमेशा आप लोगों से कहता हूँ कि भारत के संविधान की बुकलेट आपको होनी चाहिए। ये कोई उपाध्याय हैं उनकी बुक है ये, ठीक है। बस आप शॉप पे जाके ये कह दीजिए कि भाई भारत के संविधान की बुकलेट दे दो, ठीक है। ये जो डिक्टो हमारा जो संविधान है ना, जो संविधान की लैंग्वेज है उसी लैंग्वेज में है ये, ओके। अब देखो यहां पर ये तो आप जानते हो कि स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने से निषेध, यानी कि कहने का मतलब है तो आर्टिकल 20 का थर्ड पॉइंट तो ये कहता है कि आप अपने विरुद्ध जो है गवाही, अपने विरुद्ध गवाही से संरक्षण है। फिर कार्योत्तर विधि की बात करें तो आर्टिकल 20 का फर्स्ट है जो मैंने आपको बताया था। अब यहां पर कंफ्यूजन है ए और सी में, थोड़ा सा अब ये एग्जामिनर यानी कि जो आयोग अपना आंसर क्या देता है। अब यहां तो लिखा है कि यातना के विरुद्ध निषेध, और मैंने आपको अपनी क्लास में पढ़ाया भी है कि भाई अगर आपको टॉर्चर किया जाता है मेंटली या शारीरिक रूप से, तो इसका मतलब ये भी आर्टिकल 20 का उल्लंघन ही है, है कि नहीं। ये आर्टिकल 20 के थर्ड पॉइंट में बताया था। तो उस हिसाब से तो भाई ये सही लग रहा है, इसका मतलब ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। अब ये कह रहा है कि दोहरे दंड की धारा, अब दोहरे दंड की धारा यहां पर एक कंफ्यूजन है। अगर ये लिखा होता दोहरे दंड के विरुद्ध, दोहरे दंड के विरुद्ध लिखा होता तो मुझे लगता है ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये कह रहा है दोहरा दंड। भाई दोहरा दंड और दोहरे दंड के विरुद्ध में तो अंतर है। दोहरा दंड का मतलब क्या है, दो तरह का दंड दिया जाना, लेकिन दोहरे दंड के विरुद्ध का मतलब क्या है कि आर्टिकल 20 यही तो कहना चाहता है कि भाई अगर आपने कोई अपराध किया है तो आपको एक अपराध के लिए दो तरह की सजा नहीं दी जा सकती, तो दोहरे दंड के विरुद्ध ही तो हुआ। तो इसका मतलब यहाँ लैंग्वेज का खेल हुआ है, यानी कि ये कायदे में तो ये दोहरे दंड के विरुद्ध होना चाहिए था, पहला पॉइंट लिख ली, इन्होंने लिख दिया दोहरे दंड की धारा, तो इसका मतलब मुझे लगता है कि यही आंसर बनेगा। तो ये कह रहा बीस का हिस्सा नहीं है, तो ए आंसर इसका बनना चाहिए। ठीक है, क्या बनेगा? ए आंसर, क्योंकि यहाँ पर शब्द का खेल खेला गया है और कुछ नहीं है। ठीक है, अब देखो भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, सभी कर सकते हैं आप इसको। महान्यायवादी के पद पर ऐसे व्यक्ति की नियुक्ति होगी जो कि उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए अर्थ होगा। भाई ऑब्वियस सी बात है, अगर क्योंकि अटॉर्नी जनरल कहाँ पर है, 76 में, और वही बनेगा जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने की योग्यता रखता होगा, तो सही है भाई। फिर कह रहा महान्यायवादी को उनके पद से उसी प्रक्रिया से हटाया जा सकता है जैसे कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को, तो ये तो पॉइंट गलत है, क्योंकि महान्यायवादी जो है प्रेसिडेंट के प्लेजर में काम करता है और सरकार की सलाह पर महान्यायवादी को राष्ट्रपति हटा सकता है, जबकि सुप्रीम कोर्ट के जज जो है वो कैसे हटते हैं, वो तो संसद की सलाह पर राष्ट्रपति हटाता है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये सेकंड तो गलत है, पहला सही है। ठीक है, तो दूसरा गलत है, तो पहला सही है दूसरा गलत है, तो इसका मतलब आंसर क्या बनेगा, डी इसका आंसर आ गया। आसान क्वेश्चन था, आपको पूरा का पूरा क्लास नोट से मिला है ये। अब निम्न युग्मों में से कौन सा संविधान की अनुसूची से सुमिलित नहीं है? भाई नौवीं अनुसूची कह रहा है कि राज्यसभा में स्थानों का आवंटन, जबकि ये तो फोर्थ शेड्यूल में है, ये तो फोर्थ शेड्यूल में है, इसमें चौथे शेड्यूल में, इसका मतलब ये तो गलत है। अब नौवीं अनुसूची में क्या है? नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार की बात है, तीसरी अनुसूची में शपथ की बात है, सही है। आठवीं अनुसूची में भाषाएं, ये भी सही है। दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून है, तो ये भी सही है। तो आंसर क्या हुआ? ए आंसर। तो इसका आंसर क्या बनेगा? ए आंसर, क्योंकि गलत तो यही है, तो ये आंसर बन गया। ठीक है, आप देखोगे नीचे उच्चतम न्यायालय को मौलिक अधिकारों के हनन रोकने के लिए रिट जारी करने की शक्ति के संबंध में दो कथन दिए गए हैं। अब देखो उच्चतम न्यायालय के पास रिट की जो पावर है वो आर्टिकल 32 में है। बहुत से बच्चों को मैंने, आपने जब मेरी क्लास ली होगी पढ़ा होगा, ये कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय को यह शक्ति प्रदत्त है कि वह बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार, पृच्छा और उत्प्रेषण रिट जो भी मूल अधिकारों को लागू करने के लिए समुचित है उस रिट का प्रयोग कर सकती है। क्योंकि आर्टिकल 32 का सेकंड पॉइंट ये इस बात को कहता है, तो ये तो सही है, सिंपल सी बात है, क्योंकि पांच तरह की रिट है और आर्टिकल 32 के सेकंड पॉइंट में रिट की बात दी गई है कि बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी कि हैबियस कॉर्पस है, परमादेश यानी कि कहने का मतलब है मैंडेमस है, प्रतिषेध यानी कि प्रोहिबिशन है, और उत्प्रेषण यानी कि उत्प्रेषण है, यानी कि क्यू आ, आ, इसका मतलब क्या है, सर्च्योरारी है, और फिर क्यू वारंटो है। ओके, तो पहला पॉइंट तो आपका क्या सही है। फिर कह रहा कि संसद को अधिकार है कि वह कानून बनाकर किसी अन्य न्यायालय को अपनी आधिकारिक स्थानीय सीमाओं के भीतर उच्चतम न्यायालय को दी गई इन शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। तो ये आपने देखा होगा कि जब हम आर्टिकल 32 का थर्ड पॉइंट पढ़ते हैं तो उसमें लिखा भी है कि भाई सुप्रीम कोर्ट के अलावा अगर संसद चाहे तो किसी को जो है रिट की पावर सुप्रीम कोर्ट के अलावा दी जा सकती है। जैसे आपने देखा कि हाई कोर्ट के पास भी पावर है और संसद किसी अन्य को भी देना चाहे तो दे सकता है। ये स्पष्ट हमारे संविधान, भाई डिक्टो संविधान से क्वेश्चन उठाया कि नहीं उठाया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये भी इसका मतलब सही है, तो पहला और सेकंड सही है, तो आंसर क्या होगा, both one and two answer होगा, तो डी आंसर बन गया। आप देखो निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा 120 सदस्य वाले चैम्बर ऑफ प्रिंसेज की व्यवस्था की गई थी। अब एक बात बताओ, आपने देखा होगा कि जब आ, की व्यवस्था की गई थी तो अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट, 1919 का अधिनियम, 1909 का अधिनियम, सत्रह सौ तिरानवे का अधिनियम। आपने देखा कि केंद्र में द्विसदनात्मक प्रणाली कब आया? केंद्र में बाइकैमरलिज्म सिस्टम कब आया? द्विसदनात्मक प्रणाली जिसको हम बाइकैमरलिज्म कहते हैं, ये आया था 1919 के एक्ट में, जो 1919 का एक्ट था, जिसमें एक तरफ तो विधानसभा बना दिया गया था। विधानसभा को आज हम क्या कहते हैं, इसका मतलब ये लोअर हाउस था। ये क्या था? लोअर हाउस। और एक तरफ हमने बना दिया था राज्य परिषद, और राज्य परिषद क्या था? स्टेट काउंसिल अपने आप में अपर हाउस था। आपने देखा होगा कि इसका मतलब जो चैम्बर ऑफ प्रिंसेस बना तो ये 1919 के एक्ट में ही बना था। लोकसभा अध्यक्ष या लोकसभा उपाध्यक्ष का जो पद सृजन है वो भी 1919 के एक्ट में हुआ। 1919 के एक्ट में प्रांतों में द्विशासन डायरार्की सिस्टम ला दिया गया, लोक सेवा आयोग का गठन कर दिया गया इस एक्ट के माध्यम से। इसके अलावा आपने देखा होगा कि महिलाओं को वोटिंग का अधिकार दे दिया गया इसमें। इसके अलावा आपने देखा कि डायरेक्ट इलेक्शन जो है इसी में स्टार्ट हो गया था 1919 के एक्ट में। तो जब हम ये ब्रिटिश एक्ट का टॉपिक पढ़ते हैं तो 1919 का एक्ट और 1935 का एक्ट वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो आंसर होगा, क्योंकि द्विसदनात्मक प्रणाली ला दिया गया, तो इसी को दोनों को मिला के क्या बना, ये इसी को मिला के बना था चैम्बर ऑफ प्रिंसेस।
चैम्बर ऑफ प्रेसिडेंट्स। और आपने देखा होगा कि शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट भी कहाँ होता था भाई, अखिल भारतीय यानी कि जो आपका संघीय कोर्ट है वो भी तो इसी में ही था, था। और जब हमारा संविधान लागू कर दिया गया था तो उन्नीस सौ सत्तावन तक हमारा सुप्रीम कोर्ट यहीं पर था, इसी में ही। फिर उसके बाद हमने सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग अलग बना दी थी। ठीक है, तो आंसर क्या बना, बी आंसर बना। अब संसद में उत्तर प्रदेश के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा सही है? भाई राज्यसभा के लिए उत्तर प्रदेश की इकतीस सीटें बिल्कुल सही है, और लोकसभा के लिए अस्सी सदस्य उत्तर प्रदेश से निर्वाचित हैं, ये भी सही है। तो आंसर क्या होगा, बोथ वन एंड टू होगा। तो आंसर क्या होगा, बोथ वन एंड टू होगा। ओके, बहुत आसान क्वेश्चन। सर्वोच्च न्यायालय के लिए एक न्यायाधीश का त्यागपत्र संबोधित होता है। भाई सुप्रीम कोर्ट का कोई भी जज हो, चाहे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो या कोई भी जज हो, तो वो अपना इस्तीफा किसको देता है, राष्ट्रपति को देगा। और हाई कोर्ट के भी जज किसको इस्तीफा देते हैं, राष्ट्रपति को देते हैं। भाई ये तो पता ही है आप लोगों को। तो ये समझ में आ गया कि नहीं आया आप लोगों को? ठीक है, तो आंसर ए बना। इसके अलावा संघ वित्त आयोग के संदर्भ में कथनों में से कौन सा सही है? वित्त आयोग में एक अध्यक्ष और छह सदस्य होते हैं। भैया छह तो नहीं होते, मैंने तो चार लिखवाए, इसका मतलब ये तो गलत है। यह अपना प्रतिवेदन नीति आयोग को, जबकि अपना प्रतिवेदन किसको देता है, राष्ट्रपति को देता है। और जब मैंने वित्त आयोग का टॉपिक पढ़ाया होगा तो उसमें समझाया होगा मैंने, ये भी गलत है। तो इसका मतलब दोनों ही गलत हैं, neither one and not two. तो ये आंसर होगा। कौन से कथन सही है? कोई सा भी कथन सही नहीं है भैया। ठीक है, अब देखो भारत के एक राज्य में विधान परिषद के गठन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? एक विधान परिषद में उस राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई से अधिक सदस्य नहीं हो सकते, ये सही है, क्योंकि वन बाई थर्ड से ज्यादा नहीं हो सकते, ये बात तो सही है। कह रहा है कि एक राज्य की, फिर यहाँ पर बोला गया है कि एक राज्य की विधान परिषद में कम से कम चालीस सदस्य अवश्य होना चाहिए, तो कम से कम चालीस तो होने चाहिए, ठीक है, और जबकि विधानसभा में कम से कम साठ होने चाहिए। तो वैसे ये दोनों स्टेटमेंट सही है, तो इसका मतलब क्या होगा, बोथ वन एंड टू होगा। ओके, अब देखो कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन जिसे सर्वोच्च न्यायालय द्वारा शून्य घोषित किया गया है, संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही है? एक आर्टिकल था इकहत्तर, आपने देखा होगा कि इकहत्तर क्या कहता है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए है कि अगर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के निर्वाचन का कोई भी मुद्दा है तो वो उस पर अल्टीमेट अथॉरिटी किसकी होगी, सुप्रीम कोर्ट की होगी। और मैंने आर्टिकल इकहत्तर जब आप मेरे से पढ़े होगे तो मैंने उसके चारों क्लॉज बताए होंगे। इकहत्तर का पहला क्लॉज क्या कहता है, सेकंड क्लॉज क्या कहता है, थर्ड क्लॉज क्या कहता है, फोर्थ क्लॉज क्या कहता है। तो आर्टिकल इकहत्तर का जो सेकंड क्लॉज है वो इस बात को कहता है कि उपराष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार की घोषणा से पूर्व उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य होते हैं। यानी कि अगर मान लो दो साल उसने काम किया और उसको उसके बाद हटा दिया गया, तो इसके जो किए गए कार्य है क्या मान्य नहीं होते? बिल्कुल मान्य होते हैं, तो ये कह रहा है मान्य होते हैं, ठीक है। तो उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य होते हैं, तो सही है। उपराष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार की घोषणा होने के दिन उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य नहीं होते। वो यानी कि जिस दिन ये घोषणा की गई है उस दिन का कार्य मान्य नहीं होता, तो जबकि मान्य नहीं होते, जबकि होता है, इसका मतलब ये गलत है। नहीं तो तुम आर्टिकल 71 का देखो सेकंड, आप डिक्टो संविधान से क्वेश्चन उठाया है, हम 71 आर्टिकल ओपन करते हैं, आप देखो 71 आर्टिकल ओपन करिए, इसका मतलब इस बार मैंने पहली बार UPPCS में ऐसा देखा है कि आर्टिकल के अंदर जो क्लॉज हैं और सब क्लॉज है वहां से सीधे क्वेश्चन उठाएं, ठीक है। इसका मतलब संविधान पढ़ना जरूरी है। देखो यहां पर देखो आर्टिकल 71 मैं पढ़ रहा हूं, उसका सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, यदि उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति के राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचन को शून्य घोषित कर दिया जाता है तो उसके द्वारा यथास्थिति राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के पद की शक्तियों के प्रयोग और कर्तव्यों के पालन में उच्चतम न्यायालय के विनिश्चय की तारीख को, यानी कि जिस दिन या उससे पहले किए गए कार्य उस घोषणा के कारण अविधि मान्य होंगे, नहीं होंगे। अविधि मान्य यानी कि जिस दिन ये घोषणा की गई है उस दिन का भी कार्य विधि मान्य होगा और उससे पहले का भी कार्य विधि मान्य होगा, बिल्कुल कह रहा है, ठीक है, समझे इस बात को। तो इसका मतलब पहला गलत है, दूसरा पहला सही है, दूसरा गलत है, तो आंसर क्या हुआ, सी आंसर बन जाएगा इसका आंसर। अब देखिए निम्न से कौन सा प्रावधान संविधान का भाग सही सुमिलित नहीं है? भाई अधिकरण किस में है, क्या इलेवेंथ में है? जबकि अधिकरण तो फोर्टीन ए में आता है, इसका मतलब ये तो गलत है। संघ राज्य क्षेत्र आठ में आते हैं, सही है। अनुसूचित जनजाति क्षेत्र किस में है, टेन में आते हैं, ये तो सही है। और राजभाषा किस में आता है, सत्रह में आता है, इसको सत्रह ही तो बोलेंगे, तो ये भी सही है। तो गलत क्या है, अधिकरण, ठीक है। तो आपको मैंने जो बच्चे मेरे से पढ़ चुके हैं तो इस क्वेश्चन को बड़े आराम से निकाल सकते हैं। भाई मैंने आपको अधिकरण भी पढ़ाया जब मैंने कोर्ट पढ़ाया, मैंने संघ राज्य क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति क्षेत्र तो मैंने अभी पढ़ाया था, राजभाषा भी अभी पढ़ाया, तो बड़े आराम से कौन सा सुमिलित नहीं है, तो इसका मतलब ये आंसर आ जाएगा। ओके, अब नीचे दो कथन है जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया। तो बताइए, राष्ट्रपति संसद का भाग है, सही है, क्योंकि 79 इस बात को कहता है। अब कारण क्या है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की सहमति से बिना कानून नहीं बन सकता, ठीक है, ये बात कारण भी सही है। तो इसका मतलब क्या है, कथन कारण दोनों सही है। तो यहां पर लिखा है कि बोथ ए और R are true and R is correct explanation of A, बिल्कुल बी आंसर इसका बनेगा, ठीक है।
ये कह रहे हैं कि सर क्वेश्चन नंबर सोलह में जीरो क्या है, सोलह में क्या है, जीरो का मतलब है यहाँ शून्य, शून्य का मतलब है कि जो काम है वो शून्य माने जाएंगे, ठीक है, मतलब जीरो का मतलब होता है शून्य, यानी कि जो काम किए हैं वो बिल्कुल शून्य घोषित कर दिए जाएंगे, यानी कि नल घोषित कर दिए जाएंगे, इसका मतलब नल होता है। अब उसके बाद अगर हम देखें तो थोड़ी, अब निम्नलिखित में से ग्राम सभा के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है। अब देखो ग्राम सभा, आपको मैंने ग्राम सभा भी पढ़ाया होगा, ग्राम पंचायत में क्या अंतर है, तो इसके कार्य और शक्तियां ग्राम स्तर पर उसी प्रकार के जैसे राज्य व्यवस्थापिका के राज्य स्तर पर होते हैं, यानी कि ग्राम सभा एक तरीके से क्या काम करती है, विधायिका की तरह काम करती है, और जबकि ग्राम पंचायत कार्यपालिका की तरह काम करती है। तो वैसे तो ये सही है। इसकी शक्तियों का निर्धारण केंद्रीय सरकार के द्वारा होता है, जबकि इसके लिए कानून तो राज्य सरकार बनाती है, तो इसका मतलब भी गलत है। यह एक ग्राम स्तर की सभा है जिसमें पंचायत के क्षेत्र के सभी पंजीकृत मतदाता सम्मिलित होते हैं, जो रजिस्टर्ड वोटर हैं, इसका मतलब सही है। अब कह रहा है ए और सी, लेकिन जब पूछ क्या रहा है नहीं, कौन सा सही नहीं है, तो बी सही नहीं है, तो इसका आंसर फिर बी बन जाएगा, क्योंकि सही नहीं है ये पूछा है। ओके राइट, देखो इस क्वेश्चन को भी आप देखोगे तो ये सीधा सीधा जो मैंने अपने नोट्स में पढ़ाया है और ग्राम सभा और ग्राम पंचायत में क्या डिफरेंस होता है ये मैंने आपको समझाया है। डिक्टो क्वेश्चन वहां से मिला, जबकि हर बच्चा इस क्वेश्चन को नहीं कर सकता। जिसने ग्राम सभा और ग्राम पंचायत में जिसका डिफरेंस पता होगा वही क्वेश्चन करके आएगा। इसका मतलब कुछ क्वेश्चन तुम देखोगे जैसे संसद का सचिवालय है, उपराष्ट्रपति का क्वेश्चन है, ग्राम सभा का क्वेश्चन है, ठीक है, तो यानी कि सात आठ क्वेश्चन तो इतने अच्छे क्वेश्चन है कि हर बच्चा इसको नहीं कर सकता। लेकिन बट आपने अगर मेरी क्लास को सही ढंग से पढ़ा है तो डिक्टो क्लास से सारे पॉइंट उठाए गए हैं, क्योंकि आपको अच्छी तरह पता है मैं अपनी क्लास में संविधान को भी पढ़ाता हूँ, अपनी क्लास में कानूनों को भी पढ़ाता हूँ, अपनी क्लास में न्यायिक निर्णय जो है वो भी मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है, राइट। इसके अलावा अगर हम देखें तो संसद की जो संयुक्त बैठक है, आप जानते हो संयुक्त बैठक किसमें है, ये भी सीधा सीधा संविधान से उठाया, 108 में है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अनुच्छेद कुछ दशाओं में संसद की दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान करती है। ऑब्वियस सी बात है करती है, क्योंकि आर्टिकल 108 की तो लाइन यहीं से उठती है कि भाई कुछ मामलों में ज्वाइंट सेशन लाया जा सकता है, और दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, स्पीकर। तो ये सब कुछ मैंने बताया, ये भी सही है। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा, बोथ वन एंड टू होगा आंसर, राइट। नहीं तो आप बता दो कि मैंने नहीं बताया है, ठीक है। डिक्टो मैंने क्लास में सारी चीजें करवाई हैं और आप लोगों से एक ही प्रॉमिस किया था, आराम से पढ़ो, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। जब आप एग्जामिनेशन देने जाओगे तो बड़े खुश हो जाओगे कि हाँ सारा क्वेश्चन डिक्टो नोट से मिला है, बशर्ते कि आपकी अपनी मेहनत भी होनी चाहिए, ठीक है।
हाँ जी, UPSC के लिए भी सही है। मैंने हमेशा कहा कि जो मेरा पॉलिटी स्पेशल बैच होता है, पॉलिटी स्पेशल बैच, चाहे आप किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे आईएएस की तैयारी कर रहे हो, आप उसको ज्वाइन करिए। उसकी फीस मात्र हजार रुपये होती है, ठीक है। हर दो महीने पर वो कैरियर will pay मेरा बैच आता है, ठीक है। और उसमें लगभग मैं लगभग 120 से 130 घंटे बड़े आराम से पढ़ाता हूँ, ठीक है। और इतना आप कहीं पर भी उसका कंपैरिजन करके देख लेना, कंटेंट का या किसी भी तरीके से क्वालिटी का, ठीक है। आपको आप कंपैरिजन करिए, मैं तो चाहता हूं कंपैरिजन करिए, इतने सस्ते में इतना अच्छा कंटेंट आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। और मैं इस आधार पे नहीं कह रहा, ये तो आप अब खुद भी मान रहे होगे कि ये आपको पीसीएस का पेपर हलवा टाइप लग रहा होगा। क्यों? क्योंकि आपने, मैंने अपनी क्लास में पढ़ाया है और आपने पढ़ा है, लेकिन उन बच्चों से पूछ के देखो जो बच्चे ये कह रहे हैं कि सर हम तो काफी क्वेश्चन नहीं कर पाए, वो बच्चे कौन नहीं कर पाए भाई? जब टीचर उनको वैसा कंटेंट देगा ही नहीं तो उनको तो हलवा थोड़ी लगेगा, हलवा तो उन बच्चों को लगेगा जब टीचर कंटेंट दे रहा है। तो मैं बेटा कैसे पढ़ाता हूं कैसे नहीं पढ़ाता, मैंने आपसे सिर्फ एक बात हमेशा बोली है कि तुम्हें जब तुम एग्जामिनेशन हॉल में बैठोगे तो पॉलिटी के क्वेश्चन देख के खुश हो जाओगे, ठीक है। और मेरे पढ़ाए हुए बच्चे आप में से आप खुद भी कई बच्चे जो है UPPCS का पेपर दे के आए हैं और सबने किसी ने 21 सही किया है, किसी ने तो 22 के 22 पूरे सही किए हैं, ठीक है। तो आपको मैं बता रहा हूँ, देखो इतनी कम फीस में ये क्वालिटी आपको नहीं मिल सकती। आप आईएएस का भी मैं आपसे कह रहा हूँ 20 क्वेश्चन आएंगे तो 18 क्वेश्चन मेरे नोट्स में से आएंगे। स्टेट पीसीएस में हमेशा कहता हूँ डिक्टो सारा का सारा 100% क्वेश्चन मिलेगा। इसके अलावा सीडीएस है, एनडीए है, टीजीटी है, पीजीटी है, SSC है या कोई भी एग्जामिनेशन है छोटा बड़ा, इस क्लास से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि ये जो पॉलिटी स्पेशल की क्लास मेरी जो होती है वो बेसिक टू एडवांस होती है। मैं बेसिक भी पढ़ाता हूँ और बेसिक के साथ साथ एडवांस लेवल पर भी लेके चलता हूँ। चाहे बच्चा पहली बार पढ़ रहा हो, बिल्कुल फ्रेशर हो, चाहे बच्चा चार पांच जगह पढ़ के आ चुका हो, मेरा बैच हमेशा सभी बच्चों के लिए अच्छा बैच रहता है, ठीक है। अब देखो इसके बाद अगर आप देखोगे निम्न में से कौन सा प्रावधान है नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्य दोनों का एक भाग है, यानी कि जो डीपीएसपी में भी आता हो और जो फंडामेंटल ड्यूटीज में भी आता हो। तो कई बार मैं अपने क्लास में बताता हूं कि जैसे मैं पर्यावरण की बात करता हूं तो मैं इस बात को कहता भी हूं अपनी क्लास में कि अगर पर्यावरण शब्द आए, पर्यावरण संरक्षण, तो इसका मतलब वो डीपीएसपी है, और अगर पूछा जाए प्राकृतिक पर्यावरण की बात आ जाए तो इसका मतलब वो फंडामेंटल ड्यूटीज है। तो ऑब्वियस ही बात है, आंसर तो यही बनेगा। तुम देखो यहाँ लिखा उद्योगों के प्रबंधन में कर्मा, कर्मकारों का भाग लेना, ये सिर्फ आपका डीपीएसपी में, फंडामेंटल ड्यूटीज में तो नहीं है। समान नागरिक संहिता ये डीपीएसपी में, फंडामेंटल ड्यूटीज में तो नहीं है। अभिभावक बच्चों को शिक्षा के अवसर दिलाए, ये आपका फंडामेंटल ड्यूटीज में, डीपीएसपी में ऐसे नहीं है। लेकिन पर्यावरण का जो संरक्षण है ये दोनों में है, तो इसका मतलब आंसर क्या बना, डी बना। और पर्यावरण को लेकर तो मैं कई बार आपसे बोलता भी हूँ, क्योंकि यहाँ बच्चा बड़ा कंफ्यूज होता है और, और मैंने अपने नोट्स में लिखा भी है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे भारतीय संविधान के प्रारंभ में किस अवधि के लिए सभी सरकारी उद्देश्य हेतु अंग्रेजी भाषा के उपयोग के लिए अनुमति प्रदान की गई। जब हमारा संविधान बना तो अंग्रेजी भाषा की जो अनुमति थी, ये मैंने अपनी क्लास नोट्स में पढ़ाया, पंद्रह वर्ष के लिए अनुमति थी। आपको मैंने समझाया भी होगा कि आर्टिकल जब हम 343 की बात करते हैं तो उसमें लिखा है कि अंग्रेजी भाषा की अनुमति पंद्रह वर्षों के लिए दी गई, जिसमें संघ की राजभाषा दी गई है, संघ की राजभाषा यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ यूनियन। तो उसमें लिखा है संघ की राजभाषा हिंदी होगी और जो लिपि है वो देवनागरी होगी, ठीक है। और वहां पर ये पंद्रह परसेंट, पंद्रह ईयर्स का मैंने कंसेप्ट आपको समझाया भी है, ठीक है, जब मैंने आपको भाग सत्रह पढ़ाया। तो अब ये आप खुद बताओ, देखो UPPCS का पेपर मैंने तो नहीं बनाया, और UPPCS का पेपर होने से पहले जब आप एडमिशन लेते हो तो मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि मैं कैसे पढ़ाऊंगा, कैसे पढ़ाता हूं, इसको मत देखो। आपको मेरी क्लास में कंसेप्ट भी क्लियर होगा, कंटेंट भी आपको अच्छा मिलेगा और कहीं दूसरी जगह आपको जाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आप चाहे छोटे से छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या भारत के सबसे बड़े एग्जाम आईएएस की तैयारी कर रहे हो, किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, एनडीए की, सीडीएस की, या फिर कोई भी स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, देन जिन एग्जामों में पॉलिटी आती है देन इससे बढ़िया बैच आपको नहीं मिल सकता। और इतनी कम फीस में, जहां फीस आपकी नौ सौ निन्यानवे रुपये हो, ठीक है, जहां आपको एक सौ तीस से एक सौ चालीस घंटे पढ़ाया जा रहा हो और हर चीज को बहुत अच्छे से समझाया जा रहा हो, तो देन इससे बेटर और क्या हो सकता है, ठीक है। भाई मैं इतना ही तो कह सकता हूं आप लोगों से कि भाई एग्जामिनेशन हॉल में जब आप बैठोगे, चाहे आप कोई भी एग्जाम देना, आप खुश हो जाओगे कि हाँ डीके सर के नोट से सब कुछ आया। और मेरा बैच आप जानते हो कैरियर will app पर आता है, ठीक है, जहां पर ऑनलाइन एजुकेशन और हर दो महीने में पॉलिटी स्पेशल बैच आता ही आता है, ठीक है। आ, क्या बेटा कोमल क्या पूछ रहे हो बेटा आप? सौरभ कह रहे हैं सर पॉलिटी की टेक्स्ट बुक ले आए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बुक ले। देखो मैं ये बात तो कहता हूँ, वैसे तो कोई बुक लेने की आपको जरूरत नहीं है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बुक आप ले सकते हो, क्योंकि वो भारत का संविधान है, हमारी सरकारें उसी संविधान के अकॉर्डिंग चलती हैं, हमारी न्यायपालिका उसी संविधान के अकॉर्डिंग चलती है। दो सौ ढाई सौ की बुकलेट आती है। तो मैं तो आपसे कहता हूं कि जब मैं पढ़ाता हूं उसे खोल के बैठ जाया करो, क्योंकि संविधान की लैंग्वेज समझ में नहीं आती, जबकि मैं उसको व्यवहारिकता में ही समझाता हूं, ठीक है।
सौरभ कह रहे हैं सर फीस अब पाँच सौ निन्यानवे रुपये रहती है। हाँ भाई, कोई ऑफर निकलता है तो पाँच सौ निन्यानवे, या फिर आप कैरियर will के दो तीन बैच ले चुके हो तो वही बैच आपको कम में मिल जाता है। वैसे तो ऑफर रहता है कि वो हज़ार रुपये वाला बैच आपको आठ सौ में मिलता है जब शुरुआत में आप बैच ले लेते हो, ठीक है। तो आप खुद कंपैरिजन करके देखो ना, कोई इतना पॉलिटी नहीं पढ़ाता है। और मेरे पॉलिटी में तो आप देखोगे अस्सी टॉपिक है, मैं आपके पॉलिटी प्रीलिम्स में अस्सी टॉपिक पढ़ाता हूँ। कोई पढ़ा दे टॉपिक इस क्लास में, मैं आपके अस्सी टॉपिक में आपके पॉलिटी स्पेशल में कहीं ना कहीं आईपीसी भी पढ़ाऊंगा, सीआरपीसी भी पढ़ाऊंगा, उनका संक्षिप्त यानी कि जो पॉइंट। इसके अलावा कोई न्यायिक निर्णय नहीं करवाता, तो यार इससे बेटर और क्या हो सकता है। खैर कुल मिलाकर मेन चीज होती है क्वालिटी की, क्वालिटी आपको मिल रही है और वो आपको मिलती रहेगी, बशर्ते कि आप मेहनती होनी चाहिए और बार-बार जो भी नोट्स में आपको पढ़ाया जा रहा है उनका बार-बार रिवीजन करो। एक शाश्वत सत्य यही है कि सिलेक्शन आपके रिवीजन से ही होता है। हम कितना भी अच्छा पढ़ाएं, आप ना पढ़ो, आप रिवीजन ना करो, तो भैया हम भी आपका सिलेक्शन नहीं करा सकते, ठीक है। यूएनओ वगैरह ये मैं नहीं करवाता इस बैच में। आप कहो कि अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं करवाऊं, लेकिन बट जो हमारी वैधानिक, कार्यकारी या अर्धन्यायिक या फिर हमारी संवैधानिक या संवैधानिक संस्थाएं हैं वो मैं सब करवाता हूं और लगभग चालीस पैंतालीस संस्थाएं मैं पढ़ाता भी हूं, ठीक है, राइट। चलिए खैर, तो आज कहने का मतलब है बस थोड़ा सा आज मैं बिजी भी हूँ, आज के लिए इतना ही। कल फिर हम नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, क्योंकि कल मैंने तीन टॉपिक आपको आपकी क्लास में पढ़ा दिए थे, तो नए टॉपिकों के साथ आएंगे। और देखो मैं फिर आपसे बेटा कह रहा हूँ, आपको बिल्कुल भी भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। आप बिल्कुल मन से पढ़िए और ये विश्वास के साथ पढ़िए कि हमारी पॉलिटी बहुत अच्छी हो जाएगी। मैं इस बात को विश्वास को दिला रहा हूँ आप लोगों को। और आपको भाई अब क्या, अब अगर विश्वास नहीं होगा तो फिर कब होगा? ये UPPCS का 2023 का पेपर हुआ है जो मैंने आपके सामने सॉल्व करवाया, इससे तो आपका अपना विश्वास हो जाना चाहिए कि नोट से ही सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। कोई किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है। भारत के संविधान के लिए तो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि वो एक ऑथेंटिक बुकलेट है, तो उसको आप सामने खोल के बैठ जाओगे तो अच्छा है, <coughs> क्योंकि मेरे बिना नहीं पढ़ सकते आप उसको। क्योंकि जब मैं पढ़ाता हूं अपना कोई टॉपिक तो संविधान को भी साथ के साथ उठाता हूं, तो उससे ये समझ जाती हो कि भाई संविधान किस लैंग्वेज में बोल रहा है और मैं किस लैंग्वेज में पढ़ा रहा हूँ।
ठीक है, राइट। तो खैर उन सभी बच्चों को, UPPCS के सभी बच्चों को जिनका पेपर बहुत अच्छा गया है, अब वो मेंस की तैयारी में लग रहे होंगे। आई होप कैरियर विल हो सकता है कि आप लोगों के लिए मेंस का बैच भी लेके आए, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को जैसे, अ, मेंस का बैच भी मिले और ताकि जो है आप फाइनली एक अच्छा सिलेक्शन दे सको। फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं इसी जोश और जज्बे के साथ। नमस्कार, जय हिंद।